कोपागंज थानाक्षेत्र के तडियाव के पास अनियंत्रिक ट्रेलर ने बुलेरो में सामने से जोरदार तक्कर मार दिया जिसमें बुलेरो ड्राइवर बुरी तरह जखमी हो गया और उसका एक पैर छतिग्रस्थ हो गया सूचना पर पहुँची पुलिस ने ड्राइवर को सी एच सी भेजवाया जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है घटना शुक्रवार की शाम पांच बजे की है दोहरी घार थाना क्षेत्र के रसूलपूर निवासी नगेंद्र यादव को पागंज की तरफ से घर जा रहा था अभी वल्त लियाव के पास पहुचा ही था की गलत साइट से आ रहा अनियंत्र ट्रेलर ने सामने से जोरदार टक्कर मार दिया बुलेरो बुरी तरह छतिग्रस्थ हो गया ड्राइवर का एक पैर बुरी तरह तूट गया पुलिस मौके पर पहुच ड्राइवर को बुलेरो से निकलवा कर सी एच सी भीजवाया वही ट्रेलर ड्राइवर मौका देख फरार हो गया